हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं मैथिलीशरण गुप्त का जीवन परिचय, और वो भी एकदम सिंपल और सरल तरीके से। तो देखिए दोस्तों कैसे लिखना है। सबसे पहले आपको ब्लैक पेन से हेडिंग डाल लेना है मैथिलीशरण गुप्त और जीवन परिचय। इन दोनों को ब्लैक पेन से लिखने के बाद क्या लिखना है, मैथिलीशरण गुप्त का जन्म सन अठारह सौ छियासी ईस्वी को झांसी जिले के चिरगांव में हुआ था। अब देखिए दोस्तों, इस अठारह सौ छियासी ईस्वी को आपको ब्लैक पेन से हाईलाइट कर देना है, क्योंकि दोस्तों एग्जामिनर ये पता लगा सकेगा कि इनका जन्म कब हुआ था। तो देखिए दोस्तों, मैंने ब्लैक पेन से हाईलाइट किया हुआ है, आपको भी ऐसे ही ब्लैक पेन से हाईलाइट कर देना है। अब आगे क्या लिखना है दोस्तों, इनके पिता का नाम सेठ रामचरण गुप्त था। इनका निधन सन उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में हो गया। निधन का मतलब दोस्तों होता है मृत्यु, मतलब कि इनका देहांत हो गया। अब देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी को भी हाईलाइट किया हुआ है, जिससे एग्जामिनर की जो नज़रें हैं सीधा यहीं पर जाएंगी, जिससे वो पता लगा सकेगा कि भैया इनकी मृत्यु कब हुई थी। तो दोस्तों आपको भी ऐसे ही ब्लैक पेन से हाईलाइट कर देना है। अब देखिए दोस्तों, आगे हम क्या लिखेंगे, साहित्यिक परिचय। देखिए दोस्तों, साहित्यिक परिचय को आपको ब्लैक पेन से लिखना है और क्या लिखना है, मैथिलीशरण गुप्त जी राष्ट्रीय विशेषताओं से परिपूर्ण रचना करते थे। इनकी रचनाओं में राष्ट्रभक्ति एवं राष्ट्र प्रेम स्पष्ट रूप से दिखाई देता है, इसीलिए सभी कवियों ने इन्हें राष्ट्र कवि की उपाधि दी। साकेत महाकाव्य के लिए इन्हें हिंदी साहित्य सम्मेलन द्वारा मंगला प्रसाद पारितोषिक से सम्मानित किया गया। आगे क्या लिखना है, भारत सरकार ने इन्हें पद्म भूषण की उपाधि से सम्मानित किया। मैथिलीशरण गुप्त द्विवेदी युग के सबसे लोकप्रिय कवि माने जाते हैं। अब देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर ऐसे दो बिंदु लगाया है और यहाँ पर ऐसे दो बिंदु लगाया है। अब देखिए दोस्तों, इन दोनों बिंदुओं को आपको ब्लैक पेन से लगाना है, क्योंकि दोस्तों ये मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट हैं। कैसा पॉइंट है कि भैया ये द्विवेदी युग के लोकप्रिय कवि हैं। कौन सर जी? मैथिलीशरण गुप्त। इसीलिए दोस्तों आपको ऐसे यहाँ पर दो बिंदु और यहाँ पर दो बिंदु ब्लैक पेन से लगाना है। मैंने यहाँ पर नीला पेन से लगा दिया है, आप ब्लैक पेन से लगाइएगा। अब देखिए दोस्तों आगे क्या लिखना है, रचनाएं। इसको ब्लैक पेन से हाईलाइट कर देना है और क्या लिखना है, Saket comma Yashodhara comma Panchavati comma Bharat Bharti इत्यादि। तो दोस्तों ये है मैथिलीशरण गुप्त का जीवन परिचय। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी है। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें।